चलिए पहले ना एक बार पुराना कॉस्ट शीट याद दिला दें आपको, और सिर्फ हेडिंग हेडिंग, उससे नए वाले और पुराने वाले में मैं कंपैरिजन कर दूंगा, बात ही खत्म हो जाएगी। चलिए मैं पहले ओल्ड वाला बता देता हूं और फिर न्यू वाला भी बता दूंगा क्या चेंजेस आए। आप बोलोगे माइनर तो चेंजेस हैं। सबसे पहले मटेरियल था plus opening stock minus closing stock, और ये किसका, रॉ मटेरियल का, और प्लस डायरेक्ट एक्सपेंस। ये करते थे ना हम, याद है या भूल गए? और इन सभी को करने के बाद हमें एक रिजल्ट मिलता था और इसको नाम देते थे प्राइम कॉस्ट। सर नए वाले में क्या चेंज है? नए वाले में सेम, कोई फर्क नहीं, जहां फर्क आएगा मैं बता दूंगा। नया ना कॉस्टिंग स्टैंडर्ड है, कॉस्टिंग स्टैंडर्ड 4, जिसे सी ए एस के नाम से दे देते हैं, कॉस्टिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 4। तो एग्जामिनर बोलेगा कि कॉस्टिंग स्टैंडर्ड 4 के हिसाब से बनाओ, तो जो अब नए वाला बताऊंगा वो वैसे बनाना, और बोलेगा कुछ नहीं बोलेगा तो आपकी मर्जी है। फिर इसके बाद क्या होता था हमारा, फैक्ट्री कॉस्ट या फिर ओवरहेड कह लो, यही था ना। और यहां पे क्या आता था फिर हमारा, ग्रॉस फैक्ट्री। यहीं पे चेंजेस आया नए वाले मेथड में। क्या चेंजेस आया, इन्होंने लिखा फैक्ट्री ओवरहेड और यहीं पे प्लस कर दिया डब्ल्यू आई पी ओपनिंग और माइनस कर दिया डब्ल्यू आई पी क्लोजिंग, और साथ के साथ एडमिन, एडमिन एक्सपेंस भी यहीं पे कर दिया उन्होंने। सर कौन सा एडमिन एक्सपेंस, जो कि प्रोडक्शन से रिलेटेड है, प्रोडक्शन से।
और नॉर्मल वही जो कि करते थे एडमिन। यहाँ पे क्या था, ग्रॉस फैक्ट्री के बाद प्लस करते थे डब्ल्यू और माइनस करते थे डब्ल्यू इसको करने के बाद हमारा क्या आता था सर, आता था हमारा आ, नेट फैक्ट्री कॉस्ट, है ना, नेट फैक्ट्री। लेकिन यहाँ पे नेट फैक्ट्री और ग्रॉस फैक्ट्री वाला चक्कर खत्म। उसके बाद क्या करते थे, एडमिन, एडमिन, एडमिन करने के बाद क्या आता था सर हमारा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। तो यही सारी बातें जो हम अलग अलग हेडिंग में करते थे, हमने क्या कर दिया, जोड़ दिया। तो अब जो हमारा अगला हेडिंग आएगा, बस यही बदलाव है और कुछ नहीं बदलाव है नए और पुराने में, यानी बीच के दो हेडिंग हटा दिए। काफी बच्चे परेशान हो रहे थे इसलिए मैं बता रहा हूं सिर्फ आपको, ठीक है। और कुछ नए खर्चे नए नए नाम के इनकॉर्पोरेट हो गए, जैसे कॉस्ट कंट्रोल, एक्सपेरिमेंटल एक्सपेंस, तीन चार खर्चे नए नए हैं जो कि लॉ में लिखा हुआ है, उस खर्चों का मैं नाम अभी लिख दूंगा, बस वो ध्यान रखना है कि भैया वो यहीं से रिलेटेड है बस। इसके बाद यहां तक अगर आप देखो ना, कंपैरिजन करो तो यही चेंजेस है। इसके बाद अगर मैं जाऊं, शायद किसी बच्चे ने मेरे को ना फॉर्मेट भी भेजा था, मैंने फॉर्मेट देखा भी नहीं है क्या है, एक बार दोबारा भेज देना क्या है नई कॉस्ट शीट में, उसको भी एनालिसिस कर लेंगे। हम्म, बिल्कुल बता देंगे मटेरियल वाले, अभी कॉस्ट शीट वाले बच्चों का ले लेते हैं। इसके बाद क्या आता था यहाँ पे, plus opening stock minus, same यहाँ प्लस ओपनिंग स्टॉक माइनस। मैं तो कहूँगा आसान हो गया ये, क्योंकि बीच में बहुत ज़्यादा खिचपिच था तो वो एक स्टेप हट गया हमारा, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या आता था, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड है ना, सेम अब भी ये रहेगा, यहाँ पे भी यही आएगा इसको माइनस प्लस करने के बाद। मैं बहुत रफली समझा रहा हूं आपको, cost of goods sold रफली समझा रहा हूं देखिए, लेकिन बस जिस बच्चे ने कॉस्ट शीट करा होगा ना सीरियसली, उसको लगेगा कोई फर्क नहीं पड़ा, आज वाली वीडियो देख के सारे क्वेश्चन कर मारेगा इसी मेथड से, कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा उसे, ठीक है। चलिए अब इसके बाद क्या आता था हमारा सेलिंग, और अब अब यहां भी सेलिंग, कोई फर्क नहीं सर, सेलिंग बस यहां पे अगर सेल्स एडमिन एक्सपेंस अगर सेल्स से रिलेटेड है तो पहले भी नीचे आता था, वैसे कोई फर्क नहीं है, सेलिंग यहां पे भी आ जाएगा। उसके बाद क्या आएगा, कॉस्ट ऑफ सेल्स, और यहां भी क्या आ जाएगा, कॉस्ट ऑफ सेल्स। बस कुछ एक खर्चे जो नए इंट्रोड्यूस हुए हैं उसको लिख देते हैं।
आपकी किताब में कुछ एक नए खर्चे दे रखे हैं, वो लिख देते हैं। क्या नए खर्चे हैं भाई साहब? हाँ, उसके अंदर जो नए वाला टेन ईयर इसलिए होल्ड पे गया क्योंकि सारे आंसर चेंज हो गए ना, अब नए मेथड से करके डाल रहा हूँ उसमें, पुराने वाला हटा ही रहा हूँ मैं, झंझट खत्म। क्या क्या कॉस्ट जो है आपको ध्यान रखना है जो यहां आएगा। एक है आपका क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट, इसके बाद एक है रिसर्च एंड डेवलपमेंट, इसके बाद बस और एक आध कॉस्ट और हो सकता है एक्सपेरिमेंटल कॉस्ट, वो तो पहले भी था। ये तीन खर्चे नए देखने को मिलेंगे आपके पेपर में। जो बच्चे हैं जिनके पास लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर था bcom ऑनर्स में, उसमें नए कॉस्ट के हिसाब से ही आया था, तो उसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। जिस बच्चे के पास नहीं है क्वेश्चन पेपर है तो सॉल्यूशन मैं कल अपलोड करवा दूंगा, जिससे आप अपने आंसर को नए वाले पेपर के सॉल्यूशन से मैच कर सकते हो। हाँ बिल्कुल, रिलेटिंग देखो यहाँ पे प्रोडक्शन से यहाँ पे है और पैकेज से रिलेटेड यहाँ डाल दिया उन्होंने। कहता है कि एडमिन एक्सपेंस जो यहाँ लिखा है ना, एडमिन एक्सपेंस जो प्रोडक्शन से रिलेटेड है, यहाँ पहले भी प्रोडक्शन से रिलेटेड ही आता था। अगर मैं कहूं कि फॉर एग्जांपल सैलरी, सैलरी एक एडमिन एक्सपेंस, अगर मैं सैलरी बोलूं सेल्समैन का तब भी यही आता था, और अब सेल अगर बोलता था सेल, सिर्फ सैलरी तब आप एडमिन में डालते थे। तो बात वही है, बस बुक के अंदर क्या करा उसको डिफाइन कर दिया कि रिलेटेड टू प्रोडक्शन और related to selling and distribution, ठीक है। नहीं भाई मटेरियल की अभी दो क्लास और होगी, चिंता मत करो, मटेरियल की नहीं है। जिन बच्चों का अभी इंटरनल एग्जाम है उनके इंटरनल एग्जाम में हेल्प करेगा। कब है इंटरनल एग्जाम आपका? मेरे ख्याल परसों बता रहे हैं बच्चे। कब है आपका? हो गया कॉलेज? अच्छा तो अभी बताया नहीं है कब है, कुछ कल से कॉलेज स्टार्ट होगा। हाँ तो इंटरनल हो जाएगा, जिनका भी हो जाएगा बढ़िया करके आ जाएंगे वो फटाफट। बाकी चैप्टर कर रखे हैं। ओवरहेड में एक बच्चा कह रहा था कि सर ओवरहेड के अंदर ठीक है, ओवरहेड तो ठीक करा रखा है, ओवरहेड को दो पार्ट में बांटा हुआ है मैंने, machine hour rate, overhead distribution. एक लेबर में डाउट था वो भी अलग से डलवा दिया सर। कौन से डाउट लेने आपके दीपिका? मैंने तो क्वेश्चन सारे ही कर दिए थे लास्ट क्लास में।
नेक्स्ट चैप्टर अभी मटेरियल चलेगा, लीफो फीफो है उसके अंदर, कुछ एडवांस क्वेश्चंस भी करवाऊंगा मैं, फिर उसके बाद खत्म होगा वो चैप्टर, देन हम प्रोसेस करेंगे। कॉस्ट शीट का क्वेश्चन फाइव वो तो आप करके भेज दो दीपिका मुझे, या सॉल्यूशन मैं पुट कर देता हूं उसमें। तो आज की क्लास में मच मोर नहीं लेने वाला था, सिर्फ आपको इतना बताना था मेजर पार्ट जो आपके एग्जाम से रिलेटेड है।